हाय फ्रेंड्स, आप लोग Business Growth Strategy की सीरीज़ को बहुत पसंद कर रहे हैं। लगातार हमारे ऑफिसेज में लोग कॉल करके बोल रहे हैं कि सर इस सीरीज़ को लेकर आप बहुत सारे वीडियोस बनाओ ताकि हम बिजनेस की ग्रोथ के बारे में अच्छे से समझ सकें। इसके लिए ज़रूरत है आप सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप जल्दी अपडेट रहें। तो आज हम बात करते हैं Business Growth Strategy की इस सीरीज़ में एक रियल लाइफ इंसिडेंट के बारे में। उत्तर प्रदेश के एक डिस्ट्रिक्ट में मैं घूमने गया हुआ था और जब मैं घूम रहा था तो मैंने बाहर एक बोर्ड लिखा देखा। उस बोर्ड पर शॉप का नाम लिखा था और साथ में लिखा था E S T D since 1860, 1860 से वो शॉप वहाँ पर है। मैंने यहाँ पर शॉप का नाम एक्स वाई जेड लिखा है, यहाँ पर किसी ब्रांड को प्रमोट करने के लिए मैं उसका नाम यहाँ नहीं ले रहा हूँ। तो जब ई एस टी डी 1860 मैंने वहाँ लिखा देखा तो मेरे मन में एक क्यूरियोसिटी हुई कि 1860 से बिजनेस यहाँ पर है। और जैसे ही मैंने शॉप के अंदर देखा तो खचाखच भीड़ भरी हुई थी, लोग लाइन लगा के मिठाई लेना शुरू कर रहे थे और वहाँ पर 26-27 साल का एक युवा वहाँ पर शॉप के काउंटर पर खड़ा था। तो मेरे मन में उत्सुकता हुई, मैं उस शॉप में गया और सारी भीड़ को देखकर, उस युवा साथी को देखकर मैंने एक प्रश्न किया कि भाई साहब आपकी शॉप के बाहर लिखा हुआ है 1860, 1860 से आपकी शॉप है और आप तो एकदम अभी युवा हैं, तो उस समय पर इस शॉप को कौन चलाता था? लड़के ने बड़े खुश होकर कहा कि सर ये हमारी जो शॉप है ना वो 1860 से है, 1860 से है। सबसे पहले इस शॉप का शुभारंभ मेरे दादाजी ने किया था और मेरे दादाजी ने पूरी मेहनत से इस शॉप को चलाया और चलाने के बाद जब मेरे पिताजी थोड़े बड़े हुए, उनके साथ शॉप पर जाने लगे, धीरे धीरे काम सीखने लगे। फिर मेरे दादाजी के बाद मेरे पिताजी ने शॉप को चलाया। 40 साल मेरे पिताजी ने शॉप को चलाने के बाद अब वो रिटायर हो चुके हैं और आज मैं इस शॉप को चला रहा हूँ। और बड़े हंस कर बोला कि अभी मेरी शादी हुई है और एक बेटा भी हुआ है, मेरा भी ये विज़न है कि आने वाले समय पर मेरा बेटा इस शॉप को चलाए ताकि हम गर्व से कह सकें कि ये हमारा पुश्तैनी काम है। मैंने पूछा कि उस समय पर शॉप का लेवल क्या था, तो उसने कहा मेरे दादाजी ने तो बहुत छोटी सी शॉप स्टार्ट की थी, पड़ोस की धीरे धीरे जगह खरीदते गए और धीरे धीरे वो शॉप का आकार बढ़ता गया, हमारी सेल बढ़ती गई, प्रमोशन बढ़ती गई, हमारा नाम बड़ा होता चला गया। और उस समय पर जो शॉप बनी हुई थी और आज के समय पर जो शॉप है उसका स्टैंडर्ड आप देख रहे हैं। यहाँ पर प्रॉपर मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर हमने किया हुआ है और अपने बिजनेस को अच्छे से एस्टेब्लिश किया है। मैंने कहा ये तो बहुत अच्छी बात है कि 3 जनरेशन हो गई है, चौथी जनरेशन इस बिजनेस में आने के लिए तैयार है। थोड़ा अपने बिजनेस के आंकड़ों के बारे में बताएं। तो उस व्यक्ति ने पहले तो वो हिचकिचाया, फिर मैंने बोला कि dr. amit maheshwari ने कहा अच्छा sir motivational speaker business coach, हाँ हाँ मैं आपको जानता हूँ, आपकी वीडियोस देखता हूँ। उसके बाद उस लड़के ने एक मेरे लिए लस्सी का ग्लास मंगाया और कहा कि सर मैं आपको सारा बताता हूँ कि 1860 में मेरे दादाजी ने इस बिज़नेस को शुरू किया था, आज 2022 चल रहा है और एक सौ बासठ साल लगभग इस बिज़नेस को हमारे हो गए हैं और हमारे यहाँ की 3 जनरेशन इस बिज़नेस में लग चुकी है और चौथी जनरेशन मेरे बेटे की आने वाली है। मैंने कहा पूरे के पूरे इस जर्नी में अपनी सफलता में जो आपका फाइनेंशियल्स है ना उसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करें। बोला मेरे दादाजी ने इस शॉप को एक लड़के के साथ शुरू किया था, वो खुद थे और एक सपोर्टिंग हेल्पर था। मेरे पिताजी के टाइम पर 10-12 लड़के हो गए थे जो हमारी शॉप पर काम करते थे। और आज मैं गर्व के साथ आपको बता रहा हूँ, मेरे पास तीस लोगों का स्टाफ है इंक्लूडिंग मी, मतलब उनतीस लोगों का स्टाफ है प्लस एक मालिक। ये तीस लोग मिलकर उस शॉप को चला रहे हैं जो तीन जनरेशन पहले दादाजी ने एक एम्प्लॉय के साथ शुरू की थी। आज मेरी जो शॉप की कंप्लीट एसेट है वो साढ़े आठ करोड़ रुपए है और लगभग एक हज़ार स्क्वायर फीट में मेरी शॉप बनी हुई है। और मेरे दादाजी ने तो सिर्फ डेढ़ सौ स्क्वायर फीट से शॉप को शुरू किया था। मैं साथ की दुकानें खरीदता गया, धीरे धीरे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करता गया। और बड़ी खुशी के साथ उसने बताया कि हमारे दादाजी के टाइम पर तो सौ दो सौ रुपये महीने की सेल हुआ करती थी। आज मेरी शॉप की जो एनुअल टर्नओवर है वो थ्री पॉइंट सिक्स करोड़ रुपीज़ है। तीन करोड़ साठ लाख रुपए मेरी टर्नओवर है एक साल की। और बड़ा खुश होकर उसने कहा इसके हिसाब से पता है आप अगर एवरेज निकालेंगे तो कितनी आएगी, तीस लाख रुपए पर मंथ, मतलब एक लाख रुपए पर डे का मेरा गल्ला है। ये शब्द उस व्यक्ति के थे, क्योंकि जहां भी ट्रेडिशनल तरीके से बिजनेस करते हैं ना, तो बिजनेस का मालिक ही उस बिजनेस के गल्ले को संभालता है। और बड़े गर्व से बोलने लगा, सर लाख रुपए का हमारा गल्ला है और साठ परसेंट हमारी कॉस्ट आती है, चालीस हज़ार रुपये मैं पर डे कमाता हूँ। बड़े गर्व से उसने बताया। तो मुझे देख के बड़ा आश्चर्य हुआ कि भाई ये जो बिजनेस है एक सौ बासठ साल के अंदर सिर्फ एक लाख रुपए पर डे की इनकम पर आ पाया है। वहीं दूसरी ओर अब मैं आपको जो बताता हूँ वो डिफरेंट कंपैरिजन है। एक व्यक्ति ने अपने जीवन में बिजनेस शुरू करने के बारे में निर्णय लिया और चौवन नाइनटीन फिफ्टी फोर में उसने अपने बिजनेस को शुरू किया। सिर्फ अड़सठ सालों में, मतलब आज दो हज़ार बाईस के हिसाब से अगर मैं कंपेयर करूं तो अड़सठ सालों में उस बिजनेस ने अपने आप को सिस्टम एंड प्रोसेस के अंतर्गत डेवलप किया और आज ये वो बहुत बड़ी इंडस्ट्री बन गया। मैं कंपैरिजन कितना कर रहा हूं, एक व्यक्ति की तीन जनरेशन लग गई और यहां पर सिर्फ अड़सठ साल उस बिजनेस को हुए हैं। अब आपको जान के आश्चर्य होगा, नाइनटीन फिफ्टी फोर में जो बिजनेस छोटे से पैमाने से शुरू हुआ था, सिक्सटी एट ईयर्स में उसकी टोटल एसेट 36.62 करोड़ यूएस डॉलर हुई। और यहां पर अगर मैं इंडियन करेंसी में उसको कन्वर्ट करूं, इसका मतलब दो लाख उनचास हज़ार सोलह करोड़ रुपए की उसकी नेटवर्थ बनी। और नेटवर्थ के अलावा उसकी जो एनुअल टर्नओवर है वो twenty eight point one zero C R dollar, मतलब इंडियन करेंसी में बात करूं तो एक लाख छियानवे हज़ार सात सौ करोड़ रुपए उसकी एनुअल टर्नओवर है। और अगर मैं इसको और एलिब्रेट करूं थोड़ा सा, पर मंथ की अगर हम बात करें तो सोलह हज़ार तीन सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की टर्नओवर पर मंथ की है। पर डे की बात करूं, डिवाइड बाय ट्वेल्व आप कर देंगे तो पाँच सौ छियालीस करोड़ रुपए पर डे का उसका टर्नओवर है। और अगर मैं बात करूं पर आवर अगर कैलकुलेट कर लो तो sixty eight point two five, अड़सठ, सवा अड़सठ करोड़ रुपए पर आवर की उसकी टर्नओवर है। अगर पर मिनट की बात करूं तो one point one three seven crore रुपए पर मिनट की उसकी ट्रांजैक्शन है, टर्नओवर। अभी हम बात कर रहे हैं किस बिजनेस की, जिसको करते हुए तीन जनरेशन लग गई। और यहाँ पर अगर हम बिजनेस की बात करें तो केवल बिजनेस को कितना समय हुआ है, लगभग बासठ तिरसठ साल का समय हुआ है। अब वो व्यक्ति कौन है? वो व्यक्ति है mister Ray Kroc. Mister Ray Kroc का जन्म 1902 में हुआ और उन्होंने अपने बिजनेस की शुरुआत जो की थी ना बावन वर्ष की उम्र पर की। और बावन वर्ष की उम्र पर जब उन्होंने बिजनेस शुरू किया तो अपने बिजनेस को डेवलप करने के बाद बिजनेस में सिस्टम को डेवलप किया, प्रोसेस को डेवलप किया, ब्रांड को डेवलप किया, काम करने के तरीके को डेवलप किया और साथ ही साथ बिजनेस को फ्रेंचाइजी बिजनेस मॉडल पर डेवलप करना शुरू किया। मतलब अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले गए। फ्रेंड्स, एक्सपेंशन तो उस व्यक्ति ने भी किया कि सौ गज की शॉप को डेढ़ सौ किया, दो सौ किया, ढाई सौ गज कर दिया, एक एम्प्लॉय की शॉप को दस एम्प्लॉय, पंद्रह एम्प्लॉय, बीस एम्प्लॉय और तीस एम्प्लॉय तक कर दिया। लेकिन ये एक्चुअल ग्रोथ नहीं है। जिस रेशो में हमारे बिजनेस में टर्नओवर बढ़ती है उसी रेशो में हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ना चाहिए, नंबर ऑफ एम्प्लॉय बढ़ने चाहिए, नंबर ऑफ यूनिट बढ़नी चाहिए। एक्सपीरियंस बढ़ने के आधार पर यदि सेम अनुपात में आपका बिजनेस नहीं बढ़ रहा है तो अनुपातिक रूप से आप घट रहे हैं। इसीलिए हमें करना क्या है, हमें बिजनेस में सबसे पहले बिजनेस की स्ट्रेटेजी को समझना है। और वो ब्रांड जो मिस्टर रे क्रॉस ने शुरू किया था, आज वो विश्व का सबसे फेमस ब्रांड है मैकडोनल्ड। जो मैकडोनल्ड बर्गर बनाया करता था, आज वो ब्रांड विश्व का सबसे बड़ा ब्रांड है। 27,000 आउटलेट अक्रॉस द वर्ल्ड इस ब्रांड की है। तो यहाँ पर क्या है, बिजनेस का एक सिस्टम है, प्रोसेस है, काम करने के लिए प्रोफेशनल टीम है और धीरे-धीरे बिजनेस की ग्रोथ पॉसिबिलिटी पर जब हम काम करते हैं तो हम अपार सफलता पर पहुंचते हैं। Business Growth Strategy हमें क्या सिखाती है कि सबसे पहले अपने बिजनेस को डेवलप करो। आपके बिजनेस को सबसे पहले सर्वाइवल से एक ब्रेक इवन तक लेकर आओ, ब्रेक इवन से प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बनाओ और जैसी आपकी कंपनी प्रॉफिट मेकिंग हो जाए, धीरे धीरे अपनी कंपनी में प्रॉफिट जनरेट करने के सिस्टम को डेवलप करो, प्रोसेस को डेवलप करो और सिस्टम और प्रोसेस डेवलप होने के बाद उस तरह के लोगों को हायर करो जो उस प्रोसेस और सिस्टम के अंतर्गत काम कर सकें। और काम करने के आधार पर मेक अ बिजनेस प्रपोजल। कहते हैं ना कि दो तरह से बिल्डर काम करते हैं, एक वो जो बिल्डिंग बनाता है और बाद में फ्लैट बेचता है, और एक वो जो लैंड खरीदता है और प्रपोजल के अंदर फ्लैट्स बनाता है, first floor, second floor, third floor, tenth floor, fifteenth floor, और पहले फ्लोर्स बेचता है और बाद में कंस्ट्रक्शन करता है। तो यही बात बिजनेस की ग्रोथ स्ट्रेटेजी पर लागू होती है। सबसे पहले अपने बिजनेस का प्रपोजल बनाओ, प्रपोजल बनाने के बाद इन्वेस्टर्स या वो लोग जो नए बिजनेस की अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं उन लोगों तक अपने प्रपोजल को पहुंचाओ, और जब वो आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करेंगे तो आपकी ग्रोथ की संभावनाएं अपार होंगी। उसके बाद develop business process and system. अपने बिजनेस के प्रोसेस को डिजाइन करें, प्रोडक्शन कैसे होता है, सेल्स कैसे होती है, क्लाइंट कैसे आता है, marketing process, sales process, follow up process, जितने भी तरह के प्रोसेस आपके बिजनेस में हैं उन सबको डेवलप करो। डेवलप करने के बाद सिस्टम में इंप्लीमेंट करो और कुछ पैसा ज़रूर इन्वेस्ट करो ब्रांडिंग पर, ताकि आप मार्केट में एक ऐसा ब्रांड एस्टेब्लिश कर पाएं ताकि लोग ब्रांड की वजह से आपको ब्रांड की वैल्यू पे करना शुरू करें। Mean to say start investing in branding, marketing and advertisement. उसके बाद में प्रोफेशनल टीम हायर करो।
फ्रेंड्स, आप केवल उतना ही कर पाएंगे जितनी नॉलेज आपके अंदर है। यदि आप और बेहतर बिजनेस करना चाहते हैं तो आपसे ज़्यादा योग्य, आपसे ज़्यादा सक्षम, आपसे ज़्यादा अनुभवी लोग आपकी टीम में होने चाहिए, तभी आप एक बिजनेस को बिलियन डॉलर कंपनी के रूप में बिल्ड कर पाएंगे। उसके अलावा लर्न मार्केट ट्रेंड, मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है आपके बिजनेस को लेकर, आपकी इंडस्ट्री को लेकर, आपके काम करने के तरीकों को लेकर क्या ट्रेंड चल रहा है। जैसे अभी इस समय डिजिटल मार्केटिंग का बहुत ट्रेंड है, तो अपने बिजनेस को अगर ग्रोथ पर ले जाना चाहते हैं तो डिजिटल मार्केटिंग का भरपूर इस्तेमाल करें। मार्केट के ट्रेंड को समझने के बाद ही हमें यह समझ में आता है कि बिजनेस ग्रोथ को किस ओर ले जाया जा सकता है, किस लेवल तक ले जाया जा सकता है और भविष्य में कौन-कौन से प्रोडक्ट बिकने की बेहतर संभावनाएं हैं। इसीलिए आप इन सभी चीज़ों को फॉलो करें और Business Growth Strategy की पूरी सीरीज़ को देखें। मैंने वहाँ पूरी सीरीज़ में सेल्स को लेकर, मार्केटिंग को लेकर, प्रमोशन को लेकर, ब्रांडिंग को लेकर, फॉलोअप को लेकर हर प्रोसेस पर एक वीडियो बनाया है, उसको आप ज़रूर सीखें और समझें। फ्रेंड्स, केवल देखने से बिजनेस डेवलप होने वाला नहीं है। जब तक आप उसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तब तक आपको कोई चेंजेस नहीं होने वाले आपकी लाइफ में। इसीलिए इन चीज़ों को इंप्लीमेंट करें। और मैंने ये सारी चीज़ें अपनी कंपनी मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड में इंप्लीमेंट की हैं। आज हमारी कंपनी सभी जगह franchise, dealers, distributors, super stockist, C and F develop करके पूरे इंडिया में बिजनेस नेटवर्क क्रिएट करके एक बिलियन डॉलर कंपनी बन गई है। ये सब कुछ आप कर सकते हैं, बशर्ते आप केवल सीखें और समझे नहीं, उसको अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट भी करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr. amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।